कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्रहारम सदा बसंतम हृदयारविंदे भवम भवानी सहितम नमामि। नमस्कार, मैं हूं ज्योतिषाचार्य डॉक्टर अरविंद त्रिपाठी। आप देख रहे हैं भाग्य गुरु कार्यक्रम। भाग्य गुरु कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपसे बात करेंगे कि पंचांग की क्या स्थिति है, सूर्योदय कब होगा, सूर्यास्त कब होगा, चंद्रोदय कब होगा, चंद्रास्त कब होगा, कौन सी तिथि है, कौन सा नक्षत्र है, कौन सा योग है, कौन सा करण है, दिशाशूल कब है, राहु काल कब है, चंद्रमा किस राशि पर रहेगा, ये सब हम आपको बताएंगे। आज का महामंत्र क्या है, महामंत्र का जप कैसे करना है और जप करने से आपको क्या लाभ मिलेगा, बारह राशियों के भी बारे में विस्तार से बताएंगे कि आज बारह राशियों की क्या स्थिति है, किसको राजनीतिक लाभ मिलेगा, कौन भूमि भवन खरीदेगा, किसको प्रॉपर्टी से लाभ होगा, कौन वैज्ञानिक बनेगा, कौन इंजीनियर बनेगा, कौन शोध कार्य में जाएगा, कौन किताब लिखेगा, कौन फिल्म बनाएगा, कौन गाड़ी खरीदेगा, किसके घर में किलकारी गूंजेगी, किसके घर में सहनाई बजेगी, किस अंक के प्रयोग करने से आपको अपार सफलता मिलेगी, किस रंग के प्रयोग करने से आपका बड़ा भाग्योदय होगा, सावधानी क्या बरतनी है, उपाय क्या करना है। गुरु के नुस्खे भी बताऊंगा, आज जिनका जन्मदिन है उनके भी बारे में बताऊंगा, दर्शकों के प्रश्नों का उत्तर भी देंगे। आप देखते रहिए भाग्य गुरु कार्यक्रम। अब आइए बात करते हैं आज के पंचांग की। आज है 16 मार्च 2024, दिन है शनिवार। सूर्योदय होगा सवेरे छः बज के उनतीस मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम को छः बज के तीस मिनट पर, चंद्रोदय होगा सुबह छः दस बज के अट्ठाईस मिनट पर, चंद्रास्त होगा अगले दिन एक बज के चौदह मिनट पर। चंद्रमा रहेगा वृष राशि में। शुक्ल पक्ष है, सप्तमी तिथि है, रोहिणी नक्षत्र है, प्रीति योग है और आज का जो शुभ मुहूर्त है दोपहर बारह बज के पाँच मिनट से लेकर के बारह बज के तिरपन मिनट तक रहेगा। राहु काल है सुबह नौ बज के उनतीस मिनट से लेकर दस बज के उनसठ मिनट तक रहेगा। पूर्व दिशा का दिशाशूल है। आज आपको एक बात का ध्यान रखना है कि आज चंद्रमा है वृष राशि में, वृष राशि में चंद्रमा उच्च का होता है, तो आज आप खाली हवाई महल बनाएंगे, कल्पना करेंगे, तो आपने कल्पनाओं को और हवाई महल को अगर मूर्त रूप दे दें तो आज का दिन आपके लिए बेहतर होगा। अपनी ऊर्जा को संरक्षित करिए और एक जगह लगा दीजिए, बड़ा अच्छा रहेगा। मन पर नियंत्रण रखें, संवेदना में बह करके, भावुकता में बह के कोई निर्णय न लें। आज आपको अपने लोगों से थोड़ा मानसिक तनाव मिल सकता है। राहु काल में किसी भी नए कार्य की शुरुआत मत करिए। दिशाशूल में यात्रा करने से बचिए, क्योंकि दिशाशूल में यात्रा आनंददायक नहीं होता, उसमें काफी दिक्कतें आती हैं। शुभ मुहूर्त में कोई भी कार्य करते हैं तो आपके लिए अच्छा रहेगा। अब आइए हम बात करते हैं आज के महामंत्र की। आज का महामंत्र है ओम संग शनैश्चराय नमः। यह जो महामंत्र है सूर्यपुत्र शनि का है। शनि को कहते हैं कि न्याय के देवता हैं।
शनि चूंकि अगर व्यक्ति कुंडली में अच्छा है तो अच्छा फल देता है, खराब होता है तो खराब फल देता है। यदि आपकी कुंडली में शनि अच्छे जगह पर नहीं है, दिक्कत आ रही शनि की वजह से, शनि की साढ़े साती ढैया चल रही है, अंतर्दशा प्रत्यंतर दशा चल रहा है, तो आप इस महामंत्र का अगर जप करते हैं तो आपका शनि आपके लिए अनुकूलता लिए होगा, अनुकूल फल देगा। कम से कम प्रत्येक शनिवार के दिन एक माला तीन माला जरूर इस मंत्र का जप करें, आपके लिए लाभप्रद रहेगा।